Hello friends mera naam Shahid Hasan hai और मेरे YouTube channel E and I talk में आप लोगों का स्वागत है। फ्रेंड्स, आज हम लोग इलेक्ट्रिकल का बहुत ही एक इम्पोर्टेंट टॉपिक पर बात करेंगे कि three pin plug में earthing का पॉइंट मोटा और लंबा क्यों होता है। इस तरह के क्वेश्चन अक्सर इंटरव्यू में पूछे जाते हैं फ्रेंड्स। तो वीडियो को last tk dekhiye, video अच्छी लगे तो like kijiye, comment kijiye और शेयर कीजिए। और अभी तक मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किए हैं तो सब्सक्राइब कर लीजिए ताकि आगे आने वाले नए नए वीडियोज़ का notification आप लोगों को मिलता रहे। तो फ्रेंड्स, आइए देखते हैं आज का जो है टॉपिक है कि जो है three pin जो है प्लग में earthing का point mota और lamba क्यों होता है। तो सबसे पहले देखिए फ्रेंड्स, ये लिख, ये एक होता है पॉइंट फेस का, यहाँ पे एल लिखा हुआ है लाइन, और ये एक हो गया है न्यूट्रल, और ये है एक earthing. यहाँ पे देखिए, यहाँ पे earthing का जो है सिंबल बना हुआ है ये, तो यहाँ भी आप देख सकते हैं। तो ये दोनों इसकी लंबाई और मोटाई जो है फेस और न्यूट्रल की सेम होती है, इसमें कोई फ़र्क नहीं होता है। लेकिन earthing का पॉइंट ही मोटा और लंबा होता है। ये मोटा और लंबा क्यों होता है, इसको हम लोग देखते हैं। तो फ्रेंड्स, फॉर एग्जांपल जैसे कि आप देख लीजिए कि हमारे पास एक सिंगल फेस का मोटर है, या इसके जगह पर कोई और भी इक्विपमेंट हो सकता है, उसका हम लोग कनेक्शन करते हैं। और इस earthing के बारे में बताता हूँ कि earthing क्यों इम्पोर्टेंट है और जो है ये लंबा और मोटा क्यों होता है, इसको हम लोग थ्री स्टेप में समझेंगे। तो सबसे पहले मान लीजिए सिंगल फेस का मोटर है हमारे पास, उसको मैंने कनेक्ट कर दिया फेस, और यहाँ पर हम लोग कनेक्ट कर दिए न्यूट्रल। अभी हमारा मोटर चालू हो जाएगा, हमारा काम हो जाएगा। लेकिन यहाँ पर earthing का कनेक्शन जो दिया हुआ है ये थ्री पॉइंट, इसके बारे में हम लोग समझेंगे कि तीसरा पॉइंट क्या है और ये क्यों किया जाता है। तो ये earthing का पॉइंट है। मान लीजिए हम लोग फेस और न्यूट्रल कर दिए, हमारा मोटर चालू हो गया। इसके बीच में कोई आदमी आकर जो है मोटर को टच कर दिया, तो फ्रेंड्स क्या हो, क्या होता है कि जो मोटर का जो ये बॉडी होता है पूरा आयरन का बना होता है। अगर इसमें से कोई फेस या न्यूट्रल या इनमें से कोई एक या दोनों जो है बॉडी शॉर्ट हो गया है तो करेंट जो है ये बॉडी के ऊपर रनिंग करने लगेगा, इस पर घूमने लगेगा। इसके बीच में कोई आदमी आकर इसको टच कर दिया तो उसको इलेक्ट्रिक शॉक लग जाएगा। लेकिन अगर यहीं पे हम लोग क्या किए कि जो है earthing का जो है कनेक्शन कर दिए हैं, तो earthing का कनेक्शन हम लोग कर देंगे तो क्या होगा, ये earthing के थ्रू जो है ये ग्राउंड हो जाता है। अभी हम लोग देखते हैं कि जो है ये लंबा क्यों होता है, ये तीसरा पिन जो है लंबा क्यों होता है। फ्रेंड्स, इस तरह के जो है ये इस तरह के थ्री, three plug और सॉकेट जो है इंडस्ट्रियल में भी यूज होता है, घर में भी यूज होता है।
अब देखिए यहाँ पे क्या होता है कि जब हम लोग इस लंबा क्यों होता है इसके बारे में समझेंगे कि जब हम लोग प्लग इन करेंगे तो सबसे पहले देखिए फ्रेंड्स, सबसे पहले जो हमारा ये ये जो है earthing का पॉइंट जो है सर्किट से जो है कनेक्ट होता है। अगर इसमें से कोई एक शॉर्ट होगा या दोनों शॉर्ट होगा तो उस टाइम में क्या होगा कि जो करंट इसको ऊपर रनिंग करने लगेगा और कोई आदमी टच कर दिया तो उसको इलेक्ट्रिक शॉक लग जाएगा। तो इसके लिए जो है ये earthing का पॉइंट इसमें जो है बड़ा होता है क्योंकि ये सर्किट से पहले कनेक्ट हो जाता है और जो कुछ भी इसमें जो है ये जो शॉर्ट होता है उसको ग्राउंड कर देता है। अब देखिए कि जब इसको हम लोग डिस्कनेक्ट करेंगे तो उस टाइम में जब हम लोग इसको प्लग आउट करेंगे तो प्लग आउट करेंगे तो सबसे पहले हमारा जो है फेस और न्यूट्रल वो डिस्कनेक्ट होता है और earthing पॉइंट जो है वो लास्ट में डिस्कनेक्ट होता है। तो उस टाइम में क्या होगा कि जो कुछ यहाँ पे जो है करंट इसके ऊपर रहेगा वो जो है ग्राउंड हो जाएगा और लास्ट में ये earthing का पॉइंट बाहर आता है। उसका दूसरा पॉइंट है कि ये मोटा क्यों होता है। अब ये मोटा इसलिए होता है फ्रेंड्स कि इस तरह के जो है प्लग और सॉकेट जो है अक्सर घर में भी यूज होते हैं, इंडस्ट्रियल में होते हैं, कमर्शियल में होते हैं कि जो आदमी इसको जो है प्लग इन करने गया है वो कोई ज़रूरी नहीं कि टेक्निकल होगा, क्योंकि घर के अंदर कोई आदमी अगर कर रहा है तो गया तो उसको मालूम नहीं फेस क्या है, न्यूट्रल क्या है, earthing पॉइंट क्या है, इसको कैसे करना है। तो अगर वो जाके जो है ये earthing को पॉइंट को इसमें डाल दिया या फेस या न्यूट्रल किसी में भी डाल दिया तो वहाँ पे जो है क्या होगा कि earthing जो है इसके पूरे बॉडी के ऊपर अगर ये फेस में डाल दिया earthing को तो ये earthing जो है इसका तो कनेक्ट है बॉडी से, तो इसके ऊपर जो है करंट आकर रनिंग कर लेगा तो ये बहुत रिस्की हो जाएगा। अब तीसरा पॉइंट देखते हैं फ्रेंड्स कि लंबा और मोटा क्यों होता है। तो इसका एक लॉ है, उसके थ्रू हम लोग समझेंगे कि R is equal to rho L upon A, R directly proportional L upon A, R is directly proportional one upon A. इसका मतलब ये फ्रेंड्स के ये जो है आर जो है इन्वर्सली प्रोपोर्शनल है ए का, तो आर हो गया हमारे एक स्पेसिफिक रेजिस्टेंस है, ये तो जो है कांस्टेंट है, और ये एक लेंथ हो गया, और ये ए फोर जो है एरिया ऑफ क्रॉस सेक्शन हो गया। तो हमारा जो ये क्या हुआ कि जो हमारा एरिया अगर बढ़ेगा तो रेजिस्टेंस घटेगा, एरिया कम होगा तो रेजिस्टेंस बढ़ेगा। तो क्या करेंगे हम लोग कि इसकी जो है मोटाई इसलिए होती है कि मान लीजिए कि हमारे पास ये कंडक्टर है तो इसमें जो है इसका रेजिस्टेंस ज़्यादा होगा। जब इसको हम लोग मोटा करेंगे, एरिया ऑफ क्रॉस सेक्शन इसका बढ़ाएंगे, तो इसमें क्या होगा फ्रेंड्स कि जब ये मोटा हो जाएगा, इसके एरिया बढ़ जाएगा, तो रेजिस्टेंस जो है कम हो जाएगा।
और जब रेजिस्टेंस कम होगा तो आप लोगों को तो मालूम है कि जो है करेंट जो है हमेशा लो रेजिस्टेंस में ही फ्लो होता है। तो जो है करेंट को जो है फ्लो होने में आसानी होगा और वो ये अर्थिंग के थ्रू जो उसको ग्राउंड कर देता है। तो इसके लिए जो इसमें करेंट ज़्यादा से ज़्यादा फ्लो होगा। तो फ्रेंड्स बहुत सारे लोग जो है घरों में जो है तीसरा पॉइंट जो है अर्थिंग का यूज़ नहीं करते हैं। इसका इसका यूज करना बहुत ही ज़रूरी है, क्योंकि जो है सेफ्टी लेवल को हाई हाई करता है, ये इसका सेफ्टी लेवल को बढ़ा देता है। Be safe, be safe and happy. Thanks for watching.